सब्सक्राइब करेंगी तो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इसलिए आमारी वीडियो देख सकते हो तो सब्सक्राइब कौन साता हमार इसपास फार्मसिटिकल इंजिनेरिंग जो की बीपार्मसी तर्ट से में दिया गया है फार्स यहां परिंसलिए जए वहां पर फस्टाइब कर देख लग clapping हंके इसका प्रिंसीपल construction working advantages disadvantages application uses और बाद में कुछ नहीं कुछ नहीं बाद में देख ले चलो फर्श्ट आवर फ्रिंसिपल देख ले थे यह वन होट liquid mixture is allowed to enter the high pressure zone into a low pressure zone the entire liquid mixture is suddenly vaporized this process is known as a flash vaporization during this process the chamber gets cooled the individual vapor page molecules of high boiling friction gets condensed while low boiling production remains as a vapor प्रिंसिपल आपने समझ लिया तो बागी आगे समझने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको easy तरीके से आ जाएगा तो यह क्या कहता है फ्रेंट्स फर्स्ट आपर हम क्या करेंगे वहां पर हम पंप न करेंगे पंप आट्स करने के बाद क्या होगा हुस चमबर के अंदर हम लिखुईड इंट्रोडेश करेंगे और स्टेम इंट्रोडन करेंगे तो क्या जो भी यामारा सोलूशन हे तो सेलुशन वेपर मेंliest कनोट हो जाएगा कनोट होने के बाद क्या होगा वेपर में कनोट होने के बाद क्या होगा हम उसका जो प्रेशर होता है प्रेशर रिडूस करेंगी प्रेशर रिडूस करने के बाद क्या होगा जो वेपर प्रेशर है वह क्या होगा रिडूस करने के बाद प्रेशर रिडूस एक बार डाइग्राम के अंदर देख लेते हैं मतलब आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा तो यहां पर देख लिए डाइग्राम बहुत अच्छी से देख लिए प्रेंट्स एक्जम में अगर आपने डाइग्राम बना लिया तो कुछ और बनाने की ज़रूरत नहीं होगी डाइग्राम के बेसिस पर आप सब कुछ लिख सकते कंस्ट्रक्शन वर्किंग प्रिंसिपल सब कुछ लिख सकते वह कैसे चलो देख लेते हैं तो गाइज देख लेते चलो इसके अंदर कैसे होता है समझ लो आप फर्स्ट आपल आप समझने की कोशिश करो हमारे पास ए ल इसके आंदर जाने के बदा होगे यहां से यह हो जाएंगे यहांपर हीटर डेख लिखिंए यहि उपर जाएंगे, यहांorta इसका वेह पर आ जाएंगे यहां तक, तो हुहां पर हम क्या करेंगे, उसका प्रेशर जो हो तो प्रेशर रिड्यूस कर देंगे, कोगे, प्रेशा रिड्यूस करने के बाद जो भी liquid molecule, हमारे पास दो चंबर के रडड़ आने के बाद कि आ होगा जो ए लीकुड है फरेंटस उसका आगर समастी दोनों को हम बराबर हीट कर देंगे दोनों को हम बराबर हीट कर देंगे अच्छी से समझ लो इसको और एक बर आच्छी से यह का boiling point कितना है समझ लो 50 है और B का boiling point कितना है फ्रेंट्स 60 है यह का 50 और B का 60 है तो यहां से देख लिजे pressure तक आ गए उसका हमने वेपर कर देख नबेगे तो सबसे पहले सा वेपर पर प्रेशर लिक कणोट हो जाएगा आपए है यह पर यहां यहां पर यहँड़ बन जाएगा और बी की तरफ उसके वेपर जो है वो उपर की तरफ उसके वेपर पेशर जाएंगे फ्रेंइंगे तो ऐसा है क्रसक्ती यह वर्ड को टो उके वेपर talking just सबसेड़ करने नहीं देशा for the separating component which is boil at the widely different temperature okay जो इसका हम इसका यूज क्या है फ्रेंस समझ जिए दो है उसका डिफरेंट टेंपरेचर होना चाहिया यह उसका तो यूद्स क्ला स्वेट आजरा से लिए रिफाईटाय। क्रूड ओयल को रिफाइनिक करने के लिए अडमेटेज ए फ्लाश डिस्टिलेशन इस प्संद आए वोगा इसके आंदर कोई डाउट या प्रवंदान कम्मिनिशेशन में जरू बतना वरकिंग वो सब सेमें प्रेंट्स इसे आज चीज समझ लो तो मिलते नेक्स्ट वीडिय के साथ फिलाल इस वीडियो के अंदर इतनी थैंक यू सो मच